देखिए green TV YouTube पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका किसान बुलेटिन में और मैं हूं आपके साथ पारुल यादव। चलिए जल्दी से एक नजर डालते हैं खेती किसानी और ग्रामीण क्षेत्रों से जुड़ी आज की बड़ी हेडलाइंस पर। 15 अगस्त पर जींद में ट्रैक्टर रैली निकालेंगे किसान, झंडा फहराने पहुंचा कोई भी बीजेपी नेता तो दिखाए जाएंगे काले झंडे। माइनिंग का काम छोड़कर मछली पालक बना झारखंड का ये किसान, मत्स्य पालन से लाखों कमा रहा है किसान। कृषि पाठशाला से बदलेगी झारखंड के किसानों की किस्मत, 3 सालों में 100 कृषि पाठशालाएं स्थापित करेगी सरकार।
इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए हमें निरंतर प्रयास करते रहना होगा। वहीं हमें जो ऐसी चीजें होती हैं जिनमें मीठा बहुत ज्यादा होता है, जिनमें शुगर की मात्रा ज्यादा होती है, उन चीजों को भी हमें अपने खाने में कम कर लेना चाहिए। पानी भी अच्छी मात्रा में पीना हमारे लिए उतना ही जरूरी होता है, तो दिन में लगभग 7 से 8 ग्लास पानी हमें पीना चाहिए। अगर किसी को डॉक्टर ने मना करा है, कुछ बीमारियों में मना किया जाता है, तब अलग बात है। हमें नींद का अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। हमें कोशिश करना चाहिए कि हम समय से सोएं, अच्छे से लगभग 7 से 8 घंटे की नींद लें, हमारी नींद अच्छी हो, उसकी क्वालिटी अच्छी हो। तो सब जगह स्वच्छता होनी बहुत ज्यादा जरूरी है, वो भी हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है।
जहां बीती 26 जनवरी को देश की राजधानी दिल्ली में किसानों द्वारा निकाली गई ट्रैक्टर रैली में काफी बवाल हुआ था, तो वहीं अब एक बार फिर किसान कृषि कानूनों को लेकर ट्रैक्टर रैली निकालने की योजना बना रहे हैं। हालांकि इस बार ये दिल्ली नहीं बल्कि हरियाणा के जींद जिले में निकाली जाने वाली है। किसान नेता विजेंद्र सिंधु ने कहा है कि 15 अगस्त को हरियाणा के जींद शहर में झांकी के साथ ही ट्रैक्टर रैली निकाली जाएगी। इस दौरान किसान स्वतंत्रता दिवस मनाते हुए अपने ट्रैक्टरों पर तिरंगे के साथ ही किसानों का झंडा लगाकर रैली निकालेंगे। इसके लिए डीसी को पहले से ही रूट प्लान का प्रस्ताव भी भेजा जाएगा। इतना ही नहीं, अगर इस बीच कोई भी भाजपा नेता जींद में ध्वजारोहण के लिए आता है तो उसे रोकने की बजाय काले झंडे दिखाए जाएंगे ताकि कोई बखेड़ा खड़ा ना हो और किसान शांतिपूर्ण तरीके से अपना विरोध भी दर्ज कर पाएं। जानकारी के लिए बता दें कि भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने 15 अगस्त के मौके पर जींद में ट्रैक्टर परेड बुलाई है, जिसके चलते सभी किसान स्वतंत्रता दिवस के मौके पर नए कृषि बिल के खिलाफ अपना विरोध जताएंगे। एक प्रेस वार्ता के दौरान राकेश टिकैत ने कहा कि ट्रैक्टर रैली निकालना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन संयुक्त किसान मोर्चा इस बारे में क्या सोचता है वो ये नहीं जानते। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय ध्वज के साथ ट्रैक्टर परेड देखना एक गर्व का पल है, इससे राष्ट्रीयता की भावना पैदा होगी।
मछली पालन आज के वक्त में रोजगार के तौर पर एक बेहतर विकल्प साबित हो सकता है। इस बात को सच साबित कर दिखाया है झारखंड के लातेहार जिले के रहने वाले जय किशोर लाल ने, जो आज के वक्त में मछली पालन से अच्छा खासा मुनाफा कमा रहे हैं। जहां करीब एक दशक पहले जय किशोर माइनिंग सेक्टर में काम करके बड़ी मुश्किलों से अपना गुजर बसर कर पा रहे थे, तो वहीं अब वो मछली पालन करके लाखों कमा रहे हैं। माइनिंग सेक्टर में काम करते हुए उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा था। ऐसे में परेशान होकर जयकिशोर वापस अपने घर लौट आए और मत्स्य पालन करने का मन बनाया। इसके बाद उन्होंने लातेहार के जिला मत्स्य पदाधिकारी से मुलाकात की, उनसे मछली पालन के लिए मार्गदर्शन लिया और फिर शालीमार प्रशिक्षण केंद्र रांची से ट्रेनिंग भी ली। इसके बाद वापस अपने गांव जाकर मछली पालन में जुट गए। जयकिशोर के पास पहले से ही अपने 2 तालाब हैं। इसके अलावा विभाग की तरफ से उन्हें एक तालाब दिया गया था। इन सभी तालाबों का आकार 1.25 एकड़ और 1.5 एकड़ के करीब है।
इसके अलावा वो धान के खेतों में भी मछली पालन करते हैं, क्योंकि इनके खेत में धान की कटाई होने के बाद भी पानी रहता है। किशोर आज के वक्त में मुख्य तौर पर इंडियन मेजर कॉर्प, रेहू कतला और मृगल मछलियों को पालते हैं, जबकि उनके पास कॉमन कॉर्प, ग्रास कॉर्प, देसी मांगुर और देसी झींगा भी मिल जाएंगे। इतना ही नहीं, खुद से ब्रीडिंग करके कॉमन कॉर्प की नई ब्रीड बनाई है। स्पॉन से जीरा तैयार करने के लिए जय किशोर के पास एक हैचरी भी है, जिसकी शुरुआत उन्होंने अभी 2020 में ही की है। फिलहाल किशोर करीब 5 से 6 लोगों को रोजगार भी दे रहे हैं और साथ ही जीरा और मछली बेचकर जय किशोर फिलहाल 2 लाख रुपए से अधिक की कमाई कर रहे हैं।
कृषि क्षेत्र का विकास करने के लिए वैसे तो हमारी सरकार पहले से ही बहुत कुछ कर रही है, कई तरह की योजनाएं भी चलाई जा रही हैं, जबकि झारखंड सरकार ने इसके विकास के लिए एक अनोखी पहल की है। दरअसल झारखंड सरकार अब गांव-गांव जाकर किसानों को खेती सिखाने वाली है। इसके लिए सरकार की तरफ से कृषि पाठशाला योजना की शुरुआत करने का फैसला लिया गया है। योजना के तहत किसानों के लिए पाठशालाओं को स्थापित किया जाएगा, जहां पर किसानों को कृषि से जुड़ी आधुनिक पद्धतियों की जानकारी दी जाएगी। इतना ही नहीं, पाठशाला के आसपास 3 से 4 बिरसा गांव स्थापित किए जाएंगे।
इसके अलावा किसानों के उत्पाद के रखरखाव के लिए 5 से 10 मीटर का कोल्ड रूम भी तैयार किया जाएगा, जिनका संचालन सोलर पावर द्वारा किया जाएगा। जानकारी की माने तो योजना के तहत सरकार अगले 3 सालों में 100 कृषि पाठशालाओं को स्थापित करने वाली है, जिसके पहले चरण में 17 पाठशालाएं संचालित की जाएंगी, जबकि धीरे धीरे बाकी पाठशालाओं को भी स्थापित किया जाएगा।
तो दोस्तों, ये थी आज की किसान बुलेटिन की कुछ ऐसी खबरें जिन्हें हमने आप तक विस्तार से पहुंचाया। लेकिन अब बारी है कृषि क्षेत्र से जुड़ी कुछ ऐसी खबरों की जिनके बारे में भी आपके पास जानकारी होना जरूरी है। तो चलिए जल्दी से एक नजर डालते हैं खेती किसानी और ग्रामीण भारत की छोटी बड़ी अपडेट्स पर।
जल व वायु प्रदूषण को लेकर अब जल्द ही डेयरी फार्म व गौशालाओं पर सख्ती होने जा रही है। दरअसल केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने देश भर के डेयरी फार्म और गौशाला को लेकर संशोधित दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसके तहत हर पशु पर पानी की मात्रा तय करने के साथ ही साथ बदबू रोकने के उपाय और स्कूल अस्पताल से इनकी दूरी तक के बारे में साफ तौर पर निर्देश दिए गए हैं। सभी डेयरी फार्म और गौशाला संचालकों से गोबर के लिए खाद बनाने की जगह या फिर बायोगैस संयंत्र लगाने को कहा गया है। इतना ही नहीं, इन नियमों का उल्लंघन करने वाली डेयरियों पर जुर्माना लगाने का भी प्रावधान रखा गया है। कृषि कानूनों को लेकर दिल्ली की सीमाओं पर प्रदर्शन कर रहे किसानों का धरना आज 8 महीने पूरे कर चुका है। इस खास मौके पर आज जंतर मंतर पर एक बेहद खास महिला किसान संसद आयोजित की गई थी, जिसकी अगुवाई देश भर से आई महिला किसानों के द्वारा की गई। आपको बता दें कि आज सिंघू बॉर्डर से 200 महिला किसान प्रोटेस्ट के लिए जंतर मंतर पहुंची, जिसके लिए संयुक्त किसान मोर्चे की तरफ से विशेष इंतजाम भी किए गए। इन महिलाओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए आज जंतर मंतर पर महिला फोर्स को बड़ी तादाद में तैनात किया गया। खास बात यह है कि महिला संसद के आयोजन के साथ ही संयुक्त किसान मोर्चा ने सोमवार से लखनऊ में मिशन उत्तर प्रदेश शुरू करने की भी घोषणा की है, जिसके तहत पूरे यूपी के किसानों को केंद्र की मोदी और यूपी की योगी सरकार के खिलाफ लामबंद करने की कोशिश की जाएगी। बिहार के गया जिले के मऊ ओपी थाना क्षेत्र के मऊ गांव के रहने वाले 45 साल के शिवलाल अपने खेत पर पटवन के लिए गए थे कि इस दौरान अचानक बिजली का तार खेत में गिर गया। इससे पूरे खेत में करंट दौड़ गया। इस दौरान शिवलाल खेत में ही खड़े थे और करंट ने शिवलाल को अपनी चपेट में ले लिया और उनकी मौके पर ही मौत हो गई। मौके पर पहुंचे घर वालों ने देखा कि उनके ऊपर ही बिजली का तार गिरा पड़ा है। गांव वालों ने किसी तरह से उनके ऊपर बिजली का तार हटाया और उसके बाद शव को खेत से बाहर निकाला। तो दोस्तों, इसी के साथ आज के किसान बुलेटिन की बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप मुझे दीजिए इजाजत, कल फिर हाजिर होंगे कुछ नई और बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए green tv. घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।
देखिए green TV यूट्यूब पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।